So guys, here you can see one more video and we came about the PHP and I hope you will be enjoy our previous video which we uh, जो हमने डाली थी अपनी कल जो हमने वीडियो डाली थी बड़ी वाली, और मैं उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी वो। लेकिन आज की वीडियो में PHP के अंदर हम XML parsers जानने वाले टॉपिक बहुत डिफरेंट है, लेकिन चले जानते हैं। और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देगा, अपने दोस्तों फैमिली का वीडियो को शेयर कर देगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे करना मत भूलेगा ताकि मेरी जो आने वाली वीडियो उनको आप मिस नहीं कर पाओगे। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में without wasting any time and let move computer screen and let's do a coding with laughing. So guys, in today's PHP video, I am telling about the X XML par, uh, parsers. ऐसे कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था, इसका थोड़ा जो टॉपिक है वो थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन ऐसे हमने प्रीवियस वीडियो हमारी इतनी छोटी थी, लेकिन उसमें हमने कुछ ए, एक चीज़ जानी थी कि लिमिटेड सिलेक्शंस। अगर जिन्होंने वो वीडियो देखी होगी तो उनको पता होगा, मैं उनको दिखा देता हूँ उनकी जानकारी के लिए। उनको सबसे पहले क्या करना है, उनको यहाँ पे आना है, यहाँ पे उनको लिख देना है Code With Rayyan, मेरा उनको चैनल खोल देना है। तो मैंने एक वीडियो डाली थी एक लिमिटेड सेक्शन सिलेक्शंस के ऊपर, जिन्होंने वो देखी होगी वो वीडियो छोटी थी, लेकिन उसमें जो चीज़ मैंने आपको समझाई थी ना वो आपको समझना इतना ज़रूरी है ना, अगर वो आपको चीज़ नहीं आती तो इस टॉपिक पे आप बढ़ नहीं सकते। वो चीज़ ज़रूर देखेंगा। आप लोग सोच रहे होंगे यार इतनी छोटी सी तो वीडियो थी, उसमें था क्या। देखें उसमें ये था कि हमें एक लिमिटेड सिलेक्शन मैंने आपको बताया था सिंटैक्स के साथ। जिन्होंने वो वीडियो देखी है तो उनको इतना क्लियर हो गया होगा PHP के बारे में। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको, वो आप जाके देख सकते हो। अब आज की वीडियो में हम देखने जा रहे हैं कि XML, XML parsers, XML है क्या। देखें XML एक लैंग्वेज है, वे करने इस लैंग्वेज ऐसा वे, XML एक लैंग्वेज ऐसा वे जो स्ट्रक्चर करती है आपके डाटा को शेयरिंग करने के लिए across a websites. Several website technology जैसे कि R S R S S feeds और पॉडकास्ट राइटिंग होते हैं XML के अंदर। सही है जी, सारे आर आर एस एस फीड और पोस्ट का ये सारे राइटिंग होते हैं XML के अंदर। देखें XML एक बहुत आसान है क्रिएट करने में। ये looks like a lot it look looks a lot like HTML, ये बिल्कुल HTML की तरह लगता है, थोड़ा सा चेंज हो जाता है, एक्सेप्ट that जब आप मेक करते हो आप योर अपने ओन टैग्स। अगर हमने लर्न मोर अबाउट करना है XML के बारे में, आपने अब विजिट करना होगा हमारे XML tutorial पे। What is XML parser. ये देखिए XML के बारे में आपको बता दिया, लेकिन XML parser क्या है। अगर हमने रीड करना और अपडेट करना है और क्रिएट करना, मैनिपुलेट करना है XML document, आपने you will need an XML parser. क्या नीड होगा? XML parser. In PHP, PHP में अंदर there are two major types of XML parser. कितने मेजर के टाइप्स ऑफ पार्सर? दो major type of parser.
Tree based parsers, number two event based parsers. ये दो पार्सर्स हैं जो XML के हैं। देखें थ्री ट्री बेस्ड पार्सर्स ये क्या करते हैं, ट्री बेस्ड पार्सर्स होल्ड करता है एंटायर डॉक्यूमेंट को इन मेमोरी और ट्रांसफॉर्म्स में, और जो हमारा XML डॉक्यूमेंट है इनटू अ ट्री स्ट्रक्चर में। ये एनालाइज करता है पूरा डॉक्यूमेंट और प्रोवाइड करता है एक्सेस करने के लिए to the tree elements D DOM. ये टाइप का पार्सर ये बेटर ऑप्शन है फॉर स्मॉलर और XML डॉक्यूमेंट्स के लिए, बट लेकिन नहीं लार्ज XML डॉक्यूमेंट के लिए, एज it cause करता है मेजर परफॉर्मेंस इश्यूज। एग्जाम्पल दूँ अगर आपको ट्री ट्री बेस्ड पार्सर्स की, सिंपल XML और डॉम, ये दो एग्जाम्पल हैं ट्री बेस्ड पार्सर्स की। अब आते हैं इवेंट बेस्ड पार्सर्स पे। देखें इवेंट बेस्ड पार्सर्स नहीं होल्ड करते हैं एंटायर डॉक्यूमेंट को मेमोरी के अंदर, इंस्टेड ये रीड करते हैं one node at a time और अलाउ करते हैं इंटरेक्ट करने के लिए विद इन रियल टाइम में। वंस जब आप रिमूव ऑन टू करते हो अपने अगले नोड पे, जो ओल्ड वन है वो थ्रोन करता है अवे, मतलब पीछे फेंक दे रहा है उसको। ये टाइप का पार्सर वेल सूटेड होता है बड़े XML डॉक्यूमेंट्स के लिए। ये पार्सर्स करता है फास्टर और कंज्यूम्स करता है कम मेमोरी। एग्जाम्पल दूँ अगर आपको बेस पार्सर्स की, XML रीडर ले लो, XML expect expect parser, ये कुछ एग्जाम्पल थी। तो ये हमने आज की वीडियो में जाना है कि PHP के अंदर XML parser सिस्टम में होती हैं। मैंने आपको दो टाइप के पार्सर्स होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। पहला है tree based parsers and second है इवेंट बेस्ड पार्सर। ये दो टाइप के पार्सर्स होते हैं PHP के अंदर। और आप लोग सोच होंगे वीडियो छोटी थी, ये वीडियो इसलिए छोटी थी इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं थी और साथ ही साथ इसमें कोडिंग भी कोडिंग नहीं थी इसको वीडियो में, तो that's why the video smaller. But video smaller हो या बड़ी, आपको ये बस समझ आना चाहिए कि ये चीज़ होती क्या है। अगर आपको अभी भी समझ नहीं आए तो वीडियो रिवाइंड करके फिर से शुरू से देखें ताकि आपका और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, मतलब एंड से लेके शुरू तक देखें ताकि आपका और सॉरी शुरू से लेके एंड तक देखें ताकि आपका और ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और देखिए पेड प्रमोशंस और बिजनेस इंक्वायरीज के लिए आप मुझे ईमेल कर सकते हो। मेरी ईमेल है Rayyan Baig one two five three. ये मेरे चैनल के बायो में भी वैसे ही मेंशन है, तो आप उधर से भी जाके देख सकते हो। बायो क्या होता है जिनको नहीं पता उनको बता देता हूँ। देखें गूगल पे जाओ, यहाँ पे बस यहाँ पे Code With Rayyan लिख दो, यहाँ पे मेरा चैनल आ जाएगा सबसे पहले पे, आपने इसको दबा देना है। अब बायो ये होता है जब आप यहाँ पे चैनल का नाम है, इसके नीचे सब्सक्राइबर्स और वीडियोस हैं, फिर उसके नीचे यहाँ पे ये लिखा हुआ है hi my name is Rayyan Baig, इधर आपको दबाना है, ये देखें, फिर यहाँ पे ईमेल आ जाएगी, आप ये ये है मेरी ईमेल है, सही है, आप यहाँ पे जाके देख सकते हो Rayyan Baig one two five three at the rate Gmail dot com. तो आज की वीडियो में नहीं जाने क्या PHP में XML parser सिस्टम में होती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, मेरे दोस्तों फैमिली का वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल कॉल पे करना मत भूलेंगे ताकि मेरी जो आने वाली वीडियो उनको आप मिस नहीं कर पाओगे। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह बेहतरीन आला तरीन नेक्स्ट वीडियो में, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, गुड बाय।